मैकलुस की गंच थाना शेत्र के पलामो जिला की तरहसी थाना शेत्र के तेतरिया घार कोलियरी से नकुल महता अपने च्रक से कोईला लोड कर चांडिल से टाटा जा रहे थे रात नौ बजे तीन लोगों तथा एक स्कूटी सवार योग भारा नकली दरोगा बन का च्रक पर जान लेवा हमला कर आठ सो रुपे चीनने का मामला शामने आए है हाला कि शोर करने पर स्थान्य पुलिस द्वारा कार सवार तीन लोगों की गिरफतार कर लिया गया है वहीं स्कूटी सवार एक अपरादी भागने में सफल रहा है तो जैसे इसने गारी को आगे बढ़ाया तो उन्हों को ऐसा एहसास हुआ होगा कि लगता है कि भाग जाएगा तुरत अपने हाथ में ली हुए डंडा से उसके सामने वला सीसा को चूर दिया और फिर इनके साथ मारपिट करने लगा ड्रेवर के साम और उनके पॉकेट में तेल भराने के लिए करीब 8000 रुपईया नगत था उसको इन लोगों ने छिल लिया साम का समय था करीब 9 बज रहा था अस्थानी हमलों का मैकलूस की गंचा गस्ती रोड पे ही थी लोगों को ये दिखा कि वहां हंगामा हो रहा है और गारी रुकी हुई है तो ये तेजी स जब वहां गय तो पुलिस की गारी को देखके ये लोगों भागना चाहा तो भागने वाले को तील लोगों को इल लोगों ने गिराफतार किया हमारी टीम ने वहां गिराफतार किया सोबित सर्मा जो खिलारी के ही रहने वाले हैं अक्षे कुमार जो अर्वल बिहार के रहने वाले हैं तथा स्याम अगरवाल धंदमिया जो फुदरवर्ती पिकेट पड़ता है वो गाउं है चतरा से अटैस्ट है वहां का रहने वाला एक आदमी भागने में सफल रहा वो गारी सियाज कार है महरूर रंग की तो था एक ही स्कूटी गार है हीरो वो भी वरामद हुआ है तब को लगता है कि ये चुके अभी कोईला को ढोलाई थोड़ा सा तेज हुआ है मौसम अभी साजगार हुआ है तो परसाथ कतम होते ही तो इस टाइब के ने ने ये गुरोव उस छेत्रे में पैदा हो गया है जो अपना एमो बदल कर मोड़स अपरेंडी चेंज करके कभी थाना का दरोगा बता कर कभी कुछ कभी कुछ इस धंका अपरादिक गटना है वहां अंजाम दे रहे हैं पुलिस की ततपरता के वज़ा से वो लोग रहने हाथ पकराया है ये सब सुखत संदेश है हम लोगों के लिए कि हमारे पदाधिकारी उस चेत्रे में देर रात में करक के ठंडी में भी काम कर रहे है अगर आप इस चैनल पे नए है तो हमारे चैनल को लाइक शेर और सबस्क्राइब जरूर करें ताके आने वाली देश विदेश की खबरें आपको मिलती रहें स्वदेश वानी